Hi guys, welcome to my channel MJ Tech. मैं हूं आपका होस्ट surinder. तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to record a computer screen. इस वीडियो में मैं आपको एक best chrome extension for screen recording के बारे में बताऊंगा, जिसे यूज़ करके हम अपने चाहे लैपटॉप की, पीसी की अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये एक top chrome extension है जिसे यूज़ करके हम अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि आपको जो मेरे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस है वो रेगुलर मिलती रहें। लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मुझे फीडबैक मिलता रहे कि आपको किस प्रकार का मेरे वीडियो का एक्सपीरियंस रहा। तो चलिए वीडियो पर चलते हैं। तो गाइस, जिस chrome extensions के बारे में बात कर रहा हूँ उसका नाम है awesome chrome extension for screen recording. तो सबसे पहले आपको गूगल पर इसको सर्च करना है, awesome chrome extension for screen recording. तो ये फर्स्ट लिंक है, इसको क्लिक कीजिए तो ये सीधा आपको क्रोम वेब स्टोर पर लेके जाएगा। एक्चुअली आपको बताना चाहूँगा ये एक मल्टीपर्पज़ chrome extension है। ये यहाँ पर आप screenshot भी ले सकते हैं अपने पीसी का, लैपटॉप की स्क्रीन का। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर रखा है, तो यहाँ पर देखो काफ़ी सारे यूज़र्स ने इसको इंस्टॉल कर रखा है, तो इसकी क्रेडिबिलिटी जो है पॉजिटिव है। तो इसको स्टार्स भी काफ़ी मिल रखे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको इसको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी अपने सिस्टम पर इसको इंस्टॉल कर रखा है। तो इसका जो लेटेस्ट वर्जन है 4.3.11 जो प्रोवाइड किया जा रहा है। तो लास्ट अपडेट इसका सितंबर 1 को आया था 2020 में। काफ़ी छोटा साइज़ है इसका 3.72 MB का, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। तो जब आप इस ऑसम chrome extension को अपने सिस्टम पर इंस्टॉल कर लेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक्सटेंशंस में जाना है। तो यहाँ पर आपको इसको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद इसका आइकॉन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको टू ऑप्शंस दी गई हैं रिकॉर्ड करने के लिए या स्क्रीन की, किसी भी स्क्रीन की, चाहे लैपटॉप की, पीसी की, उसको कैप्चर करने के लिए। तो यहाँ पर उसके रिकॉर्ड के अंदर हमें desktop, this tab, cam only की ये थ्री ऑप्शन दिखाई प्रोवाइड की गई हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है desktop की। अगर हम अपने सिस्टम या पीसी की, लैपटॉप की अपनी पूरी स्क्रीन के desktop को यहाँ पर रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो हम फर्स्ट ऑप्शन पर जाएंगे। तो यहाँ पर इसके अंडर सेव वीडियो टू की ऑप्शन दी गई है। अपनी वीडियो को हम कहाँ सेव करना चाहते हैं, तो जैसे कि यहाँ पर टू ऑप्शन दी गई हैं, क्लाउड की, लोकल की। तो यहाँ पर आप पीसी पर इसको सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम लोकल को सिलेक्ट करेंगे।
तो यहाँ पर आपको अगर आपने अपने सिस्टम पर माइक्रोफोन को एक्सेस करना है तो यहाँ पे आपको इनेबल करना होगा इसको। तो जैसे कि मैंने ऑलरेडी अपने सिस्टम पर इसको इनेबल किया हुआ है यहाँ पर। तो अगर कैमरा आप इनेबल करना चाहते हैं तो थर्ड ऑप्शन इसकी दी गई है अबेंट कैमरा, तो आपका नीचे यहाँ पे कॉर्नर पे कैमरा आएगा। तो यहाँ पे आप अपने जो वीडियो की recording कर रहे हैं उसकी रेजोल्यूशन जो रेजोल्यूशन है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। जो थ्री ऑप्शन दी गई हैं, तो एच डी सेवन ट्वेंटी काफ़ी अच्छी होती है पिक्सल की, ये आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो उसके बाद अपनी जो वीडियो को आप यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो हमें दी गई है यहाँ पे, उसको यूज़ करके हम अपनी जो करंट ब्राउज़र की करंट टैब हमारी ओपन है हमारे सिस्टम पर, उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इसके अंदर भी सेम ही जो सेटिंग्स है वो प्रोवाइड की गई हैं। तो यहाँ पे इस पर आइकॉन पर क्लिक कीजिए CHROME EXTENSION की। तो सेम ही save video to local microphone को एक्सेस करना है, इसको इनेबल करना पड़ेगा, कैमरे के लिए इसको इनेबल करना पड़ेगा। तो जस्ट यहाँ पे टैप साउंड की ऑप्शन दी गई है सेपरेट से, इसको आप अपनी विश के अनुसार इसको ओपन इनेबल कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तो रेजोल्यूशन भी यहाँ पे दी गई है। तो यहाँ पे आप अपनी जो करंट टैब है उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो चलिए इसकी करंट टैब को रिकॉर्ड करके बताता हूँ आपको। तो जैसे ही आप ये इस पर क्लिक करेंगे तो ये काउंटिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो आपकी जो करंट टैब है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है। तो दोबारा से आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर इसको स्टॉप कर सकते हैं, डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं, पॉज करना चाहते हैं पॉज कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टॉप करते हैं। तो जैसे ही आप इसको स्टॉप करोगे तो नई टैब में आपका जो वीडियो आपने रिकॉर्ड किया वो ओपन हो जाएगा। तो वीडियो के आपको राइट साइड पे आपको वीडियो की इंफॉर्मेशन दी गई है, कब इसको क्रिएट किए गए था, इसकी लेंथ क्या है, इसका साइज़ क्या है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दी गई हैं, सेव टू क्लाउड, youtube पे इसको आप अपलोड कर सकते हैं, गूगल ड्राइव पे अपलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर थर्ड ऑप्शन आपको दी गई है डाउनलोड की, यहाँ पे आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इसको प्ले करके देखते हैं, चलिए। तो ये काउंटिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो आपकी जो करंट टैब है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है। तो जैसे कि आपने देखा कि आपकी ये वीडियो इस प्रकार से रिकॉर्ड होगी यहाँ पर। तो काफ़ी अच्छी रेजोल्यूशन में है ये वीडियो आपकी। तो थर्ड ऑप्शन जो कि हमें इस screen recorder में जो कि हम youtube videos के लिए यूज़ कर सकते हैं वो दी गई है कैम ओनली की। तो कैम ओनली के अंडर भी सेम ही ऑप्शन है, save video to local, cloud, microphone को एक्सेस करना तो यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दी गई है कैमरा। तो कैमरे को यहाँ पे इनेबल करने के लिए इंटीग्रेटेड कैमरा हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा जो हमारे सिस्टम का है। तो रेजोल्यूशन भी सेम ही हम रहने देंगे एच डी सेवन ट्वेंटी पिक्सल की।
ठीक है। तो आप जैसे इसको स्क्रीन को रिकॉर्ड करोगे तो आपकी जो राइट बॉटम कॉर्नर में आपका जो कैमरा है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। वीडियो के साथ अगर आप कैमरा भी अपना यहाँ पे इनेबल करना चाहते हैं, कैमरा भी यहाँ पे दिखाना चाहते हैं, तो वो आपको यहाँ पे इसको इनेबल करने के बाद दिखाई देगा। उस recording के बाद साथ साथ में वो भी आपका यहाँ पे राइट कॉर्नर में शो होगा। तो जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि ये एक मल्टीपर्पज़ CHROME EXTENSION है जिसे हम screen recording के लिए तो यूज़ कर सकते हैं, पर यहाँ पर हम अपने स्क्रीन का जो screenshot है वो भी कैप्चर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं उसको कैसे करते हैं। तो यहाँ पे आइकॉन पर CHROME EXTENSION की क्लिक कीजिए। तो ये इस screen recorder का एक पॉजिटिव पॉइंट है जिसके हेल्प के साथ हम youtube की वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट screenshot भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे रिकॉर्ड की ऑप्शन तो हमें ये बताई गई थी कैप्चर के साथ में। तो कैप्चर के अंडर हमें तीन ऑप्शंस हैं, एक विजिबल पार्ट की, फुल पेज की, सिलेक्टेड एरिया की। तो विजिबल पार्ट में हमें वही अगर इसको सिलेक्ट करेंगे तो आपका जो विजिबल पार्ट है screenshot के अंदर, इस एक्सटेंशन के अंदर, वही आपका जो कैप्चर होगा। तो चलिए इसको करके देखते हैं। तो यहाँ पे इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ पॉपअप ओपन हो रहा है। The capture option you choose can not work on this web page. इसका मीन ये है कि जो आपका जो गूगल का पेज है वो इसको एक्सेस नहीं दे रहा है कि वो आप इस पेज का जो screenshot ले। कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जो इसको एक्सेस नहीं दे रही हैं। तो चलिए एक नई वेबसाइट ओपन करता हूँ यहाँ पर, तो उस पर आपको ये करके बताता हूँ। तो जैसे कि ये किसी इंडिया टाइपिंग नाम की एक वेबसाइट है, तो इसका screenshot लेके देखते हैं कैप्चर। तो विजिबल पार्ट का ये screenshot लेके देखते हैं। तो यहाँ पे हमें screenshot लेने में कोई दिक्कत नहीं आई है। तो ये ऑसम screenshot जो है क्रिएट हो रहा है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं जो करंट हमारा पेज ओपन हुआ था, जितना उसका विजिबल पार्ट था वही सिर्फ visible part as a screenshot हमारे सामने दिखाई दे रहा है। तो टॉप पे आप देख रहे हैं कि कुछ हमें ऑप्शंस यहाँ पे दी गई हैं, तो इसे यूज़ करके हम अपने screenshot को एडिट कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन हमें दी गई है, यहाँ पे हम अपनी विड्थ और हाइट जो screenshot की है वो सेट कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन है क्रॉप की, तो screenshot को क्रॉप करना चाहते हैं तो इसको हमें कर्सर को यहाँ पे होल्ड करके ड्रैग करना होगा। जितना पार्ट हम यहाँ पे screenshot के एज ए screenshot दिखाना चाहते हैं तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पेन के लिए थर्ड ऑप्शन दी गई है। नीचे यहाँ पे तो screenshot स्क्वायर में लेना चाहते हैं या सर्कल में वो दी गई है। बाकी यहाँ एरोस की ऑप्शन दी गई है, टेक्स्ट हमें ऐड करना है तो वो यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं कुछ भी।
तो ये अपग्रेडेड वर्जन में हमें प्रोवाइड की जाएंगी ऑप्शंस। यहाँ पे हम अपनी जो टेक्स्ट का है वो कलर चूज़ कर सकते हैं। तो रेड किया था, रेड आ गया। यहाँ पे टेक्स्ट का फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं, उसका साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं, 24 पिक्सल है करंट। तो रीडू अनडू करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं, जूम और अनजूम करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं। उसको बाद में यहाँ पे डन करके हमें सेव करना होगा। तो इस प्रकार से हम अपने जो किसी करंट पेज का विजुअल पार्ट है वो एज ए screenshot ले सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन हम देखते हैं कौन सी है। तो नेक्स्ट ऑप्शन है फुल पेज की। अगर हम अपने फुल पेज का विजिबल हो अनविजिबल हो उसका सारे का screenshot लेना चाहते हैं तो उसको ले सकते हैं। तो जैसे कि इसने जो हमारा फुल पेज का जो screenshot है वो क्रिएट कर दिया, तो ये हमें ड्रैग करके देख सकते हैं कि ये फुल जो हमारा पेज है उसका screenshot हमें दिया गया है। तो सेम ही वहाँ पे हम अपने screenshot को एडिट कर सकते हैं। तो जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे हमें दी गई है वह सिलेक्टेड एरिया की। तो यहाँ में हम अप-, अपनी जो है, अ, कस्टम जो एरिया है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने ये सिलेक्ट किया है तो उसको कैप्चर करना है। तीन ऑप्शन दिए गए, कैंसिल भी कर सकते हैं, कॉपी भी कर सकते हैं, कैप्चर भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको कैप्चर किया तो जो सिलेक्ट किया है जस्ट वही हमें हमारे सामने ये शो हो रहा है। तो इसको भी टूल्स को यूज़ करके एडिट कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी chrome extension है किसी भी, अ, वेबसाइट की जो, अ, स्क्रीन को रिकॉर्ड करने के लिए या screenshot लेने के लिए। तो ये तो थी एक best chrome extension for screen recording. Hope करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपना फीडबैक कमेंट के ज़रिए ज़रूर दीजिएगा, अपना एक्सपीरियंस ज़रूर SHARE कीजिएगा। चैनल पर दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो रेगुलरली मिलती रहे। लाइक और कमेंट हर वीडियो के नीचे ज़रूर कीजिए। Thanks for watching this video again.